चले बच्चों, तो शुरू करते हैं हम एक नया चैप्टर, एक नया पार्ट जिसका नाम है प्रायिकता। क्या है? प्रायिकता। इसका मतलब होता है प्रोबेबिलिटी। क्या होती है प्रायिकता, पहले जानेंगे इसको शुरू करने से पहले, ठीक है। तो प्रायिकता बेसिकली आपकी एक संभावना, संभावना को ही प्रायिकता कहते हैं। मतलब किसी घटना के घटने की संभावना को प्रायिकता कहा जाता है, ठीक है। जैसे कि आज बारिश होगी, कितनी पॉसिबिलिटी है, कितने परसेंट पॉसिबिलिटी कि आज बारिश होगी, है ना। या आप कह सकते हो कि भाई फिफ्टी परसेंट है, हो भी सकती है या नहीं भी हो सकती। तो इसी घटना के पॉसिबिलिटी को हम प्रायिकता कहते हैं, ठीक है। तो पढ़ते हैं इसको, चैप्टर को शुरू करते हैं बिना देरी करते हुए। तो जैसा कि हम बोर्ड पे आप देख रहे हैं, क्या देखा आपने कि किसी घटना के घटने की संभावना को प्रायिकता कहा जाता है या कहते हैं, ठीक है। किसी घटना के घटने की, जैसे कि जैसे कि मान लीजिए आपने कोई एक कॉइन उछाला, एक कॉइन उछाला तो आप हमेशा पढ़ते हैं कि क्या या तो हेड आएगा या टेल आएगा, मतलब या तो चित या पट, चित आएगा या फिर पट आएगा, यही दोनों संभावना हो सकती है, ऐसा तीसरी कोई चीज़ तो आ नहीं सकती, है ना। तो इसी संभावना को हम प्रायिकता कहते हैं और प्रायिकता यहाँ पे हम निकालना सीखेंगे। कैसे किसी भी चीज़ की हम प्रायिकता निकाल सकते हैं। तो प्रायिकता निकालना बहुत आसान है, बहुत ही इजी है। ये चैप्टर बहुत इजी है बच्चों। इस चैप्टर से आप जितने नंबर जितने नंबर का ये चैप्टर आता है, ठीक है, कंबाइन आता है, मतलब हमारा ये दस नंबर का, एक तो प्रायिकता और दूसरा जो सांख्यिकी था, सांख्यिकी और प्रायिकता मिला के दस नंबर का पेपर में आता है। तो इसमें से जितने नंबर है आप एकदम फ्री के बटोर लोगे, मतलब कि एकदम जो नंबर है ना आपके, वो आप निश्चित रूप से वो पूरे नंबर लेके आएंगे इस चैप्टर से अगर प्रश्न आता है तो। तो शुरू करते हैं। देखो, हमने बताया कि किसी घटना के घटने की प्रायिकता को हम किसी घटना के घटने की संभावना को प्रायिकता कहते हैं, ठीक है। तो आगे बढ़े। हाँ, तो हमने कहा कि जैसा कि अगर कोई कॉइन, किसी सिक्के को, किसी सिक्के को अगर उछाला जाए तो क्या आएगा, या तो हेड आएगा या फिर टेल आएगा, है ना। हेड मतलब होता है हमारा चित और टेल मतलब होता है हमारा पट, है ना, यही होता है। ये क्या होता है हमारा चित और ये होता है हमारा पट। तो यहाँ से हम कह सकते हैं, हम जान सकते हैं कि पचास प्रतिशत ऐसा हो सकता है कि ये पट आए और पचास प्रतिशत ही हो सकता है कि टेल आए, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट, है ना। अगर हम हम इसको फ्रैक्शन के रूप में लिखें तो क्या लिख सकते हैं, पचास बटे सौ, और इसको लिख सकते हैं पचास बटे सौ।
और अगर इसको हम सॉल्व करें तो क्या आएगा? एक बटे दो, और इसको सॉल्व करें तो एक बटे दो। अब यहीं से हमारा एक प्रायिकता शुरू हो जाती है। क्या होती है? देखो, यानी कि टेल, देखो इंग्लिश में मैं यूज़ करता हूँ, बच्चे सभी जानते होंगे, ठीक है। चित और पट को क्या कहते हैं? चित मतलब होता है हमारा हेड और पट मतलब होता है हमारा टेल, ठीक है। तो टेल मतलब टेल आने की प्रायिकता क्या होगी? एक, मतलब कि एक ही बार हो सकता है ना कि अगर मैंने एक कोई कॉइन उछाला, सिक्का उछाला, तो क्या आ सकता है? या तो चित आएगा या फिर पट आएगा। तो चित आने की प्रायिकता क्या होगी? एक बटे दो, और पट आने की प्रायिकता क्या होगी? एक बटे दो। दो क्या है यहाँ पे और एक क्या है? एक है आपका अनुकूल परिणाम। क्या है बेटा? एक है आपका यहाँ पे अनुकूल परिणाम, मतलब कि जो आएगा, आउटकम जो निकल के आया, जिस जो आपने मांगा कि भाई हेड आए, तो हेड आने का परिणाम क्या होगा? एक। एक ही चीज मांगी ना आपने। और दोनों परिणाम टोट कुल परिणाम, एक होता है अनुकूल परिणाम, दूसरा कुल परिणाम। तो कुल परिणाम कितने हैं? दो, हेड और टेल। आपने क्या मांगा? टेल, तो ऊपर आएगा एक, नीचे आएगा दो, यानी अनुकूल परिणाम बटे क्या होगा? कुल परिणाम। ये हो गया फॉर्मूला किसका? आपकी प्रायिकता का। मतलब प्रायिकता अगर निकालनी है आपको तो क्या होगा फॉर्मूला? अनुकूल परिणाम बटे कुल परिणाम। ठीक है बेटा, तो ये हो गया। यानी इसको हम लिख सकते हैं, देखिए प्रायिकता, प्रायिकता को हम पी से लिखेंगे, है ना, और किसी इवेंट, किसी घटना, जो घटना होगी उसको हम ई से लिखेंगे। ठीक है बेटा, प्रायिकता को हम पी लिखेंगे और किसी घटना की घटने को हम ई लिखेंगे। ठीक है, इसको मतलब कहने का मतलब यह है कि जब हम प्रोबेबिलिटी यानी कि प्रायिकता किसी इवेंट, किसी घटना की लिखेंगे तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं, किसी घटना के घटने की प्रायिकता इस तरीके से हम लिखेंगे। ठीक है, पी ऑफ ई, किसी घटना के घटने की प्रायिकता को। अब यहाँ पे बात हो रही थी हमारी किसकी? टेल की, यानी कि प्रोबेबिलिटी ऑफ टेल क्या होगी? One by two. Probability of head क्या होगी? One by two. Probability of tail plus probability of head, अगर मैं इन दोनों को जोड़ दूं, probability of head plus probability of tail, तो क्या आएगा बेटा? देखो इन दोनों को अगर हम जोड़ते हैं one by two plus one by two, इसका मतलब आ गया एक। कितना आ गया? एक आ गया।
अब यहाँ से एक बात और निकल के आती है, एक बात और निकल के आती है कि किसी भी घटना के घटने की प्रायिकता, मतलब जितनी भी घटनाएँ घट सकती हैं मैक्सिमम, उन सभी का जोड़ कितना होता है, एक होता है। यानी कि देखो, अगर आप इसको ये भी लिख सकते हैं, ये भी कह सकते हैं कि प्रोबेबिलिटी ऑफ हेड, यानी प्रायिकता और हेड की प्रायिकता, या प्रायिकता हेड ना आने की, probability of head plus probability of not head is equal to क्या होगा, वन होगा। या तो हेड आएगा या हेड नहीं आएगा। इसको ये भी इसको कह सकते हैं कि हेड नहीं आएगा, यानी इसका मतलब टेल आएगा। तो हेड आने की संभावना और हेड ना आने की संभावना को अगर जोड़ दिया जाए तो ये हमेशा किसके बराबर होगा, एक के बराबर होगा। मतलब जितनी घटनाएँ घट रही हैं और जितनी घटनाएँ नहीं घट रही हैं, उन दोनों को अगर जोड़ दिया जाए तो आपस में हमेशा मिलेगा आपको एक। और किसी घटना के घटित ना होने को हम डिनोट करते हैं कुछ इस तरीके से। कैसे, देखो, probability of head plus probability of not head, यानी एच के ऊपर बार लगाएँगे बराबर वन। इसको हम ये भी लिख सकते हैं। कोई कंफ्यूजन बेटा नहीं ना? तो ये इस तरीके से हम यहाँ से एक हमें थोड़ा सा बेसिक आइडिया हुआ कि कैसे हम घटना निकालते हैं या फिर कैसे हम, देखो प्रायिकता में ना सबसे इंपॉर्टेंट है आपको पहचानना है कुल परिणाम, कि कुल परिणाम कितने होंगे और आपके अनुकूल परिणाम कितने होंगे। बस यही दोनों बातें निकालनी है और इन्हीं दोनों बातों से निकाल के आपका आंसर आ जाता है। ठीक है, आंसर आ जाता है। तो प्रायिकता का जो फॉर्मूला होगा वो क्या होगा बेटा, अनुकूल परिणाम बटे कुल परिणाम। ठीक है, ये हमारा क्या होगा बेटा, ये हमारा प्रायिकता निकालने का फॉर्मूला होगा, अनुकूल परिणाम और कुल परिणाम। अब देखो यहाँ पे आपने ये देखा कि अगर एक सिक्के को उछाला तो हेड आया या टेल आया। अगर हमने एक सिक्के को उछाला तो एक सिक्के को उछालने पर क्या प्राप्त होगा? या तो हेड प्राप्त होगा या टेल प्राप्त होगा। यही बात है, है ना। एक सिक्के को उछालने पे या तो हेड प्राप्त होगा या बेटा टेल प्राप्त होगा। अगर हम ये दो सिक्के उछालें, क्या करें, अगर हम दो सिक्के उछालें, दो सिक्के उछालने पर या दो सिक्कों को उछालने पर क्या होगा? देखो दो सिक्के उछालेंगे तो या तो दोनों पे हेड आएगा, या पहले पे हेड दूसरे पे टेल आएगा, या दूसरे पे हेड पहले, पहले पे हेड, पहले पे टेल दूसरे पे हेड आएगा, या हो सकता है दोनों पे टेल टेल आए। तो यहाँ पे कुल परिणाम कितने हुए? दो। यहाँ कुल परिणाम कितने हुए? चार। ठीक है, तो यही, यही हमें देखना है कि कुल परिणाम कितने होंगे। अब अगर तीन सिक्के उछालें तो क्या होगा? तीन सिक्के उछालने पर क्या होगा बेटा? देखो हेड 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 होगा, या हो सकता है हेड हेड टेल होगा, या हो सकता है हेड टेल हेड होगा, या टेल हेड हेड होगा, ठीक है, या फिर टेल टेल हेड होगा, है ना, या टेल हेड टेल होगा, या हेड टेल टेल होगा, या टेल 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 होगा। यानी कुल परिणाम कितने होंगे? आठ होंगे। कितने होंगे कुल परिणाम? आठ होंगे। तो इससे क्या समझ आ रहा है कि कुल परिणाम निकालने के लिए, यानी अगर एक सिक्के को एक बार उछालें तो या तो हेड आएगा या टेल आएगा, उसकी सभी संभावनाओं को लिख के। अगर एक सिक्के को दो बार उछाला जाए, ठीक है, तो हो सकता है कि पहली बार में हेड हेड आ जाए, दूसरी बार में हो सकता है हेड टेल आ जाए, फिर तीसरी बार में होगा कि इस तरीके से, मतलब दो सिक्कों को उछालेंगे अगर हम, तो ये संभावनाएँ हमारी बनेंगी। ठीक है, यानी ये क्या होंगे? कुल परिणाम बनेंगे। कुल परिणाम, टोटल परिणाम हमारे कितने निकल के आएँगे? चार, दो और ऐसे छ-, आठ। अब ये कैसे निकल के आ रहे हैं? ये आ रहे हैं मतलब कि दो की पावर एक, एक बार एक सिक्का है, दो की पावर दो और यहाँ दो की पावर तीन। ठीक है, तो दो की पावर तीन भी कितना होगा? आठ होगा, है ना। दो की पावर कितना होगा? आठ होगा। दो की पावर तीन अगर करें तो आठ परिणाम निकलेंगे, कुल परिणाम मतलब आठ। देखो मैं ये सारी चीजें इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि हमारे प्र-, इस प्रायिकता के चैप्टर में, इस प्रायिकता के चैप्टर में तीन चीजें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पहला एक कॉइन, दूसरा हमारा पासा, जिसे हम डाइस कहते हैं, जिसे आप लूडो खेलते हो बच्चों, लूडो का पासा। और तीसरा है ताश की गड्डी। क्या? ताश की गड्डी। इन तीनों के बारे में प्रश्न जरूर आता है या इन तीनों में से ही प्रश्न हमेशा पूछा जाता है। तो इन तीनों के बारे में जितनी भी पॉसिबिलिटी हो सकती है, जितनी भी संभावनाएं हो सकती हैं, जिस तरीके से प्रश्न पूछा जाता है, वो हम सारे प्रश्न कराएंगे। ठीक है, पहला पॉइंट आपको समझ आया आपने। जितना मैं स्टार बनाऊं ये सब चीजें ना नो, एक तरीके से आप दिमाग में रखेंगे, है ना। ये दो बा-, ये दो बातें याद रखेंगे, probability of head, probability of not head. इसका मतलब किसी संभा-, किसी घटने की संभावना की प्रोबेबिलिटी और किसी घटना घटने की संभावना की प्रोबेबिलिटी को हम जोड़ेंगे तो क्या मिलेगा हमें, एक मिलेगा। क्या मिलेगा बेटा, एक मिलेगा। और कुछ चीज़ें बातें हैं, पॉइंट हैं जो मैं बताऊंगा अभी आगे, हम जैसे जैसे बढ़ेंगे सारे पॉइंट आपको क्लियर करा देंगे। ठीक है, तो ये तीन अगर सिक्के हमने उछाले तो ये संभावनाएं बनेंगी, दो सिक्के उछाले तो ये संभावनाएं, और अगर एक सिक्का उछालेंगे तो ये संभावना। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम बात कर रहे थे पासे की। ये क्या है, ये हमारा पासा है ना। अब पासे में मुझे बताओ, पासे में कुल परिणाम क्या हो सकते हैं, कुल परिणाम क्या हो सकते हैं एक पासे के अंदर? भाई हमारे कुल परिणाम हो सकते हैं एक पासे के अंदर, या तो एक आएगा, या दो आएगा, या तीन आएगा, या चार आएगा, या पांच आएगा, या फिर छह आएगा। अब इसके अलावा तो कुछ नहीं आ सकता, है ना। इसके अलावा कुछ भी नहीं आ सकता इस पूरे पासे के अंदर। अगर कहने का मतलब कि अगर हम एक पासे को उछालें, एक पासे को उछालने पर कुल परिणाम, ठीक है, एक पासे को उछालने पर हमारे कुल परिणाम क्या होंगे, छह परिणाम होंगे। यानी यहाँ पे नंबर परिणाम कितने आए, कुल परिणाम छह, एक दो तीन चार पाँच या फिर छह। अगर इसकी बात करें कि हम दो पासे उछालें, दो पासों को उछालने पर जो परिणाम बनेंगे वो क्या होंगे, देखो या तो हो सकता है कि पहली बार में, पहली बार में क्या हो, एक पहले पे एक आए, दूसरे पे भी एक आए, है ना। फिर पहले पे एक आए, दूसरे पे दो आए, पहले पे एक आए, फिर दूसरे पे तीन आए, पहले पे एक, फिर दूसरे पे चार, पहले पे एक और दूसरे पे पाँच, पहले पे एक और दूसरे पे छः, ऐसे आ सकते हैं।
है ना। और इसी प्रकार पहले पे दो, एक, दो दो दो, तीन, दो, चार, दो, पाँच, दो, छः, तीन, एक, तीन, दो, तीन तीन तीन, चार, तीन, पाँच, तीन, छः, चार कौमा एक, चार कौमा दो, चार कौमा तीन, चार कौमा चार, चार कौमा पाँच, चार कौमा छः। इसी प्रकार पाँच कौमा एक, पाँच कौमा दो, पाँच कौमा तीन, पाँच कौमा चार, पाँच कौमा पाँच और पाँच कौमा छः। और इस प्रकार छः कौमा एक, छः कौमा दो, छः कौमा तीन, छः कौमा चार और छः कौमा पाँच और छः कौमा छः। इतने ही परिणाम बन सकते हैं अगर दो हम पासे को उछालें तो। ये कितने परिणाम आए? ये कुल परिणाम आए बेटा छत्तीस। कितने परिणाम आए? छत्तीस। कैसा हुआ ये? छः का छः की पावर एक करेंगे तो छः परिणाम और छः की पावर दो करेंगे तो हमारे कितने हो गए? छः चिंग छत्तीस, यानी छत्तीस परिणाम बने। कितने परिणाम बने? छत्तीस बने। तो यहाँ पे छत्तीस ऐसे परिणाम बने जो अगर दो पासों को उछालें तो यही इतने ही कुल परिणाम बन सकते हैं, पॉसिबिलिटी हो सकती है, संभावनाएं हो सकती है कि इनमें से ही कोई ना कोई एक बार आएगा, है ना। तो इन पर प्रश्न कैसे बनेंगे वो हम प्रश्न बाद में करेंगे। पहले हम पासों की बात कर रहे हैं कि पासे के ऊपर प्रश्न आएगा, पासा होता कैसा है, ठीक है। जिन बच्चों ने लूडो खेली है बहुत अच्छी बात है, मतलब कि उनको ये बात समझ आ रही होगी, है ना। ये बात समझ आ रही होगी कि एक क्या होता है, दो क्या होता है, तीन एक पासे के अंदर यानी एक डाइस के अंदर, इंग्लिश में हम इसको डाइस कहते हैं, कि डाइस के अंदर कितने फेस होते हैं हमारे, छह फेस होते हैं, है ना। इन छह फेसों में से ही कोई एक फेस आता है जब हम पासे को फेंकते हैं, ठीक है। तो एक पासा फेंकेंगे तो हमारे कुल परिणाम बनते हैं छह। अगर दो पासे हमने फेंके तो कुल परिणाम बनेंगे कितने? छत्तीस। और यही वो परिणाम है जो हमारे आ सकते हैं, इससे बाहर कुछ नहीं होगा, इससे बाहर हमारा कुछ भी नहीं होगा। तो ये हो गया हमारा पासे की बात, ठीक है बेटा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखिए अगला है हमारे पास ताश की गड्डी। ताश की गड्डी मतलब कि प्लेइंग कार्ड। देखो ये क्या होता है, ताश की गड्डी होती है कुछ इस तरीके की हमारी ताश की गड्डी, तो ताश की गड्डी में आपने देखा हो बच्चों कि ताश की गड्डी में कैसी होती है, ताश की गड्डी में बावन पत्ते होते हैं। ये तो बच्चे अगर जानते होंगे, थोड़ा बहुत भी अगर उन्हें देखा हो या खेला हो, हालाँकि खेलना तो देखो हमारे यूपी में लोग पेरेंट्स क्या कहते हैं, मतलब जुआ खेल रहा है, ताश की गड्डी अगर हाथ में हो या खेल रहे हो तो नहीं, इसे जुआ माना जाता है। तो जुआ मतलब अगर जिन बच्चों ने देखा है तो ठीक है, थोड़ा सा वो समझ पाएंगे। जिन्होंने बच्चों ने नहीं देखा है तो भी कोई बात नहीं, उनको हम समझा देंगे कि किसके बारे में हम बात कर रहे हैं। क्योंकि देखो ये पढ़ाई से रिलेटेड है यहाँ पे हमारे लिए ताश की गड्डी। प्रश्न इससे पूछा जाता है हमारे, मैंने बताया था तीन ही चीजें हैं हमारे पास, एक ताश की गड्डी, दूसरा हमारा डाइस और तीसरा कॉइन। इन तीनों में से जरूर एक प्रश्न आता ही आता है जो इससे रिलेट कर रहा होगा हमारा, है ना। तो हमने क्या बताया कि हमारी ताश की गड्डी में कुल पत्ते कितने होते हैं? कुल पत्ते हमारे होते हैं बच्चों बावन पत्ते होते हैं। कितने होते हैं? बावन पत्ते होते हैं। अब ये बावन पत्ते कुछ इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट होते हैं कि इनको चार ग्रुप में बांटा जाता है। कितने? चार ग्रुप में बांटा जाता है। जो चार ग्रुप कैसे होते हैं, जैसी ये आप आकृति देख रहे हैं यहाँ पे कुछ इस तरीके से, ठीक है, जैसे एक दिल की शेप दिख रही है, एक ये डायमंड की शेप दिख रही है, एक ये थोड़ी सी फूल की शेप दिख रही है और एक ये हमारी पान के पत्ते की शेप दिख रही है। बट इनके नाम होते हैं कुछ, क्या होते हैं? कुछ नाम होते हैं। तो क्या होते हैं इनके नाम बताओ जरा। देखो ये होता है हमारा पान का पत्ता, किसका होता है? पान। अगर, और ये हमारा होता है ईंट का पत्ता, कैसा होता है? ईंट का पत्ता। और ये हमारा होता है चिड़ी, चिड़ी का पत्ता। और ये होता है हमारा हुकुम, हुकुम का पत्ता, ठीक है। मतलब अगर इसमें से देखो हमारे कितने होते हैं, अगर देखा जाए तो ये चार, मतलब इसमें तेरह पत्ते हमारे पान के होते हैं, तेरह पत्ते ईंट के होते हैं, तेरह चिड़ी के और तेरह ही हमारे हुकुम के होते हैं। तेरह दूनी छब्बीस, यानी छब्बीस पत्ते लाल होते हैं, छब्बीस पत्ते हमारे काले होते हैं। इनको ना बहुत तरीकों से डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है या बहुत तरीकों से हमारा अलग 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 रूप से हमसे पूछा जा सकता है, है ना। तो देखो कैसे होते हैं, मैंने बताया पान का होता है हमारा, कितने होते हैं? तेरह पत्ते। तेरह पत्ते हमारे ईंट के होते हैं और तेरह पत्ते हमारे चिड़ी के होते हैं और तेरह ही पत्ते हमारे हुकुम के होते हैं, है ना बच्चों। किसके होते हैं? हुकुम के होते हैं। ये सभी कितने कितने होते हैं? तेरह पत्ते, तेरह पत्ते, तेरह पत्ते और तेरह पत्ते। ये सारी चीज़ें आपको थोड़ी थोड़ी दिमाग में रखनी पड़ेंगी। देखो अब ये कैसा होता है, ये हमारा कलर में, यानी ये कलर में हमारा काला होता है। कैसा होता है बच्चों? ये काला पत्ता होता है और ये भी काला पत्ता होता है, काला कलर का मतलब है ना। और ये हमारा कैसा होता है, ये हमारा लाल पत्ता होता है और ये भी हमारा लाल होता है देखने में, है ना। पान का पत्ता लाल, ईंट का पत्ता लाल, चिड़ी का पत्ता काला, हुक्म का पत्ता काला। ठीक है, ये सारी बातें आप याद रखेंगे। अब कुछ और भी है इसमें, और क्या है देखो, हमारा पान हो या ईंट हो या चिड़ी हो या हुक्म हो, सभी के जो तेरह पत्ते होते हैं वो कुछ इस प्रकार के होते हैं कि एक पत्ता होता है जिसमें ए लिखा होता है, एक पत्ता होता है जिसमें जे, एक पत्ता होता है जिसमें हमारा क्या लिखा होता है, क्वीन लिखा होता है क्यू, और एक होता है के यानी किंग। बाकी के पत्ते जो होते हैं वो न्यूमेरिक पत्ते होते हैं, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और दस, है ना। इस तरीके से हमारे पत्ते डिस्ट्रीब्यूट होते हैं अलग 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 अलग। इसी प्रकार से सारे ग्रुप हमारे इसी ऐसे ही होते हैं सेम। बट यहाँ पे अगर देखोगे आप, जो ए है उसे हम कहते हैं क्या, इक्का कहते हैं। क्या कहते हैं? इक्का, इक्का कहते हैं। और ये ताश की गड्डी में सबसे बड़ा पत्ता हमारा माना जाता है। क्या माना जाता है? सबसे बड़ा पत्ता माना जाता है इक्का। इसे एस कार्ड भी कहते हैं, इंग्लिश में हम कहते हैं एस, है ना। और ये जो हमारा जे देख रहे हो ना, ये होता है हमारा गुलाम। क्या होता है? गुलाम, जिसे हम गुल्ला भी कहते हैं। एक होता है हमारा क्यू, जिसे कहते हैं हम रानी। क्या होता है बेटा ये? रानी होता है। और एक होता है हमारा के, ये क्या होता है? ये हमारा होता है बादशाह, ये हमारा बादशाह होता है। अब ये जो तीन पत्ते आप देख रहे हैं ना, गुलाम, रानी, बादशाह, ये जो तीनों पत्ते होते हैं इनका एक और रूप होता है कि इनके चेहरे होते हैं। क्या होते हैं? इन सभी पत्तों के क्या होते हैं? चेहरे होते हैं। चेहरे मतलब फेस होता है, एक फेस बना होता है, चेहरे होते हैं। ये दिखने में होते हैं हमारे कुछ इस प्रकार के, जैसे कि यहाँ आप देख रहे हैं, ठीक है, कुछ इस प्रकार के होते हैं। देखो अगर आप देखो तो इसको कि हमारा क्या है ये ए, ए मतलब हमारा ये इक्का है, ये हमारा गुलाम है, और ये क्या है हमारा? रानी है और ये हमारा बादशाह है। तो ये हमारे क्या होते हैं, इन तीन जो पत्ते होते हैं इनके कुछ चेहरे होते हैं। क्या होते हैं? चेहरे होते हैं और इनको हम इंग्लिश में फेस कार्ड कहते हैं, जिनके चेहरे होते हैं। तो ये प्रश्न इसलिए हम ये सब बातें बता रहे हैं आपको कि प्रश्न में पूछी जाती हैं कि कितने ऐसे पत्ते हैं जिनके चेहरे होते हैं पूरी ताश की गड्डी में। तो हर ग्रुप में क्या होता है, हर ग्रुप में तीन तीन पत्ते होते हैं। हर ग्रुप मतलब कि हमारे पान के ग्रुप में तीन पत्ते होंगे चेहरे वाले, है ना, यहाँ पे देखो। ऐसा ही ईंट की ग्रुप में हमारे तीन पत्ते होंगे, ऐसा ही चिड़ी के ग्रुप में तीन पत्ते होंगे, इसी प्रकार के हुकुम के ग्रुप में भी तीन पत्ते होंगे जो चेहरे वाले होंगे। तो चेहरे वाले पत्ते कितने हो गए? तीन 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 तीन, तीन चौक बारह पत्ते हो गए हमारे फेस कार्ड, बारह फेस कार्ड हो गए हमारे पूरे ताश की गड्डी में। तो इस प्रकार से देखो हमारे ये डिस्ट्रीब्यूशन हो गया हमारी ताश की गड्डी का। समझ लिया आपने? चार ग्रुप होते हैं, कौन कौन से? पान, ईंट, चिड़ी और हुकुम। ठीक, हमारे बाकी के नौ पत्ते इस तरीके से होते हैं कि न्यूमेरिक डिजिट होती है दो से लेके दस तक न्यूमेरिक होते हैं। एक हमारा ए होता है जिसे हम इक्का कहते हैं, और हमारा जे के जे के जे क्यू के, ठीक है, गुलाम, रानी और बादशाह, इस तरीके से हमारे तीन और पत्ते होते हैं। तो इस तरीके से हमारा पूरा डिस्ट्रीब्यूशन है। देखो लाल पत्ते छब्बीस होते हैं, तेरह पत्ते ये होते हैं, तेरह पत्ते ही ये होते हैं, और तेरह ही हमारे ये होते हैं, और तेरह ही हमारे ये होते हैं। इस प्रकार से तेरह चौका बावन, बावन पत्ते पूरे टोटल होते हैं। ठीक है, ये समझ लिया पूरा डिस्ट्रीब्यूशन आपने, किस प्रकार से ग्रुपाइज किया गया है, किस प्रकार से अलग अलग हमको। अगर अब कहने का मतलब ये है कि अगर आपसे पूछ ले वो प्रश्न कि बताइए पूरी गड्डी में लाल पत्ते कितने होते हैं, तो पूरी गड्डी में लाल पत्ते, अब उसने किसी को स्पेसिफिक तो किया नहीं है, सिर्फ लाल पत्ते पूछा है, तो लाल पत्ते कितने होते हैं हमारे? छब्बीस होते हैं भाई, तेरह हमारे ईंट के, तेरह हमारे पान के। अब यहाँ पे वो पूछ सकता है कि लाल फेस कार्ड कितने होते हैं, लाल फेस कार्ड कितने होते हैं, तो लाल हमारे दो ही जगह हैं और फेस हमारे तीन यहाँ हैं, तीन इसमें होंगे, तीन हमारे किसमें होंगे पान में, तीन ईंट में, यानी छः ही छः ही फेस लाल कार्ड है। अब वो फेस कार्ड में ही पूछ ले कि किंग यानी रेड किंग कितने हैं हमारे, किंग मतलब बादशाह, मतलब लाल बादशाह कितने हैं हमारे पूरे ताश की गड्डी में। तो इस प्रकार से कुछ भी पूछ सकता है वो प्रश्न में, ठीक है बेटा, कुछ भी पूछ सकता है प्रश्न में। लेकिन हमने अब आपको सारी चीजें क्लियर कर दी, लाल, काला, पीला, नीला, फेस कार्ड, न्यूमेरिक कार्ड, ठीक है, एस कार्ड, सभी प्रकार के हमने बता दिए, इक्का कितने होते हैं, इस तरीके से सब बता दिया, सारे डिस्ट्रीब्यूशन तरीके से बता दिया कि किस तरीके से आता है। अगर ये डिस्ट्रीब्यूशन आपने पूरा समझ लिया तो आप इससे गड्डी, ताश की गड्डी से कैसा भी प्रश्न पूछ ले आप बिल्कुल भी छोड़ के नहीं आएंगे। ठीक है बेटा, तो चलें आगे, आगे बढ़े। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
अब देखो एक्सरसाइज करने से पहले थोड़ा सा हम जान लेते हैं जो बातें हमें याद रखनी है इस पूरी प्रोबेबिलिटी की बातों में, मतलब प्रायिकता में। देखो सबसे पहला पॉइंट, प्रायिकता का फॉर्मूला। प्रायिकता का फॉर्मूला क्या है बताओ जरा, मैंने बता दिया था फिर भी फिर से पूछ रहे हैं। अनुकूल परिणाम, ठीक है, अनुकूल परिणाम बटे अनुकूल परिणाम बटे इसको क्या कहेंगे हम, कुल परिणाम। एक तो हमारा ये फॉर्मूला हो गया है ना, इसको आप याद रखेंगे। दूसरा पॉइंट, दूसरा पॉइंट होगा हमारा, देखो क्या, एक तो हो गया प्रायिकता निकालने का तरीका यानी फॉर्मूला जो हमने बता दिया कि प्रायिकता का फॉर्मूला होता है हमारा अनुकूल परिणाम बटे कुल परिणाम से हम निकाल सकते हैं प्रायिकता। अब दूसरा बात है कि एक किसी प्रायिकता, जिस किसी घटना की प्रायिकता एक हो, किसी घटना की प्रायिकता एक हो, उसे हम निश्चित प्रायिकता कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं, निश्चित प्रायिकता, यानी कि एक निश्चित प्रायिकता, एक निश्चित घटना की प्रायिकता क्या होगी, एक होगी। एक निश्चित घटना की प्रायिकता क्या होती है बेटा, बराबर एक के होती है, एक होती है। ठीक है, क्या होती है हमारी, एक होती है किसी निश्चित घटना। निश्चित मतलब जो होगा ही होगा, ठीक है, जो होगा ही होगा, मतलब कि अगर आज बारिश पड़ेगी, अगर हमने कह दी पड़ेगी मतलब निश्चित पड़ेगी, या फिर हम कहें कि भाई सूरज, सूरज हमारा पूरब से निकलता है तो सूरज हमेशा पूरब से ही निकलता है, ये निश्चित है, है ना, क्या है, एक निश्चित है। या हम कहें कि जैसा हमारा निश्चित घटना मतलब जिसकी प्रायिकता एक हो, यानी ऐसी घटना जो हमें पता है जो होना ही होना है, उसकी घटना की जो पॉसिबिलिटी या जो प्रायिकता होगी वो हमेशा एक होगी। ठीक है, और एक ऐसी घटना जो असंभव घटना हो, कैसी हो, एक असंभव घटना की जो प्रायिकता होगी वो जीरो होगी। एक असंभव, असंभव घटना की प्रायिकता शून्य होती है। क्या होती है? शून्य होती है, मतलब कि जो ना घट सके ऐसी प्रायिकता। जैसे कि अगर हम कहें कि पासा होता है हमारा, कि पासा में सात आने की प्रायिकता बताइए, तो सात होता ही नहीं है, सात हमारा होता ही नहीं है, सात तो हमारा आएगा ही, आ, मतलब आ ही नहीं सकता। तो ऐसी घटना क्या कहलाएगी हमारी? असंभव घटना या अनिश्चित घटना। असंभव घटना की प्रायिकता क्या होगी? जीरो होगी, शून्य होगी, ठीक है। और हमारी किसी भी घटना की प्रायिकता, यानी कि किसी भी घटना की प्रायिकता यानी प्रोबेबिलिटी ऑफ एन इवेंट, ठीक है, किसी भी घटना की प्रायिकता क्या होती है? या तो जीरो से बड़ी होगी या जीरो के बराबर होगी, या फिर एक से छोटी होगी या एक के बराबर होगी। इसी के बीच हमारी पूरी की पूरी क्या रहती है, ये तुम्हारी प्रायिकता रहती है। यानी probability of an event is less than या is greater than और इक्वल टू जीरो और लेस देन इक्वल टू वन। ये हमारा चौथा पॉइंट हो गया। ये बात याद रखेंगे, मतलब किसी भी घटना की प्रायिकता जीरो से बड़ी या जीरो के बराबर हो सकती है, या फिर छोटी, एक से छोटी या एक के बराबर होगी। कभी भी एक से ज़्यादा नहीं होगी, कभी भी जीरो से कम नहीं होगी। नेगेटिव में कभी भी ऋणात्मक प्रायिकता कभी नहीं हो सकती, नेगेटिव में कभी भी प्रायिकता हमारी नहीं होगी। तो ये एक पॉइंट आप याद रखेंगे, ठीक है, कि किसी भी घटने, अब देखो एक बात और, एक पॉइंट और यहाँ पे याद रखेंगे, वह घटना जिसका केवल एक ही परिणाम हो, जिसका केवल एक ही परिणाम हो, वह क्या कहलाएगा? एक प्रारंभिक घटना कहलाती है। वह घटना जिसका एक ही परिणाम हो, यानी एक ही रिजल्ट आए हमारा, वह क्या कहलाएगी हमारी? एक प्रारंभिक घटना कहलाती है। वह घटना जिसका केवल एक ही परिणाम हो, वह घटना जिसका केवल एक ही परिणाम हो, क्या कहलाएगी? प्रारंभिक, प्रारंभिक घटना कहलाती है। ठीक है, क्या कहलाएगी? प्रारंभिक घटना कहलाएगी। किसी प्रयोग की सभी प्रारंभिक घटनाओं की प्रायिकता का योग एक होता है। किसी भी क्या होता है, प्रयोग की सभी प्रारंभिक घटनाओं का योग हमेशा एक के बराबर होता है। एक ये पॉइंट याद रखेंगे। दूसरा अगला पॉइंट आप याद रखेंगे जो मैंने बताया था पहले कि किसी भी, किसी भी इवेंट, किसी भी इवेंट के होने ठीक है, किसी भी घटना मतलब किसी भी प्रायिकता के घटने व किसी भी प्रायिकता के ना घटने का योग एक के बराबर होता है। ना घटने को हम ई बार से या फिर उस घटना के ऊपर ऐसे बार लगा देंगे, मतलब ई नहीं, ई नहीं भी लिख सकते हैं इसे, ई नहीं। तो probability of an event plus probability of an E not is equal to क्या होगा, वन। ठीक है, यानी कि हम जब मैंने बताया था अभी कि हेड आने की प्रायिकता और हेड ना आने की प्रायिकता का योग जो होगा वो एक के बराबर होगा, जैसा कि हमने यहाँ पे दिखाया था। देखो ये हमने दिखाया था, ये दोनों जो दोनों को जोड़ के one by two plus one by two बराबर क्या आया था, वन। तो यही हम बता रहे हैं वहाँ पे कि किसी भी घटना, किसी भी इवेंट की घटना, घटने और ना घटने की जो योग होंगे सारे, अगर आप जितने भी इवेंट्स हैं, जितने भी इवेंट्स हुए उन सभी का योग कर लो तो आपका वो क्या होगा, एक के बराबर होगा। ठीक है, एक के बराबर होगा। और घटना, अगर दोनों घटना का जो योग अगर एक आता है, ऐसी घटना को हम पूरक घटना कहते हैं। अगर मतलब E probability of E plus probability of E bar को अगर हम जोड़ दें, यानी ऐसी दो घटनाएँ जिनका दोनों घटनाओं का योग क्या हो, एक हो, तो वो घटना क्या कहलाएगी, पूरक घटना कहलाएगी। ठीक, यही सब बातें हैं जो आपको याद रखनी है, यही सब बातें हैं जो आपको याद रखनी है। और हो सकता है कि इन्हीं चार पांच पॉइंटों में से ही आपको एक ऑब्जेक्टिव मिल जाए, एक ऑब्जेक्टिव मिल जाए जिसमें ये बात पूछ ली जाएगी कि बताइए कि किसी असंभव घटना की प्रायिकता क्या होती है, तो आप सीधे लिख देंगे शून्य होती है। क्या होती है, शून्य होती है। या फिर एक निश्चित घटना की प्रायिकता क्या होती है, एक होती है, एक होती है। बस ऐसे लिख देंगे, आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया हमारा introduction, यानी कि प्रायिकता का, प्रायिकता क्या होती है, प्रायिकता से पूछे जाने वाले प्रश्न। अब हम शुरू करेंगे एक्सरसाइज, एक्सरसाइज के प्रश्न करेंगे और जल्दी से ख़त्म करेंगे इस एक्सरसाइज को।